नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। देर से ही सही, लेकिन कोलकाता रेप मर्डर केस मामले में सुप्रीम कोर्ट की नजर गई तो सही। देर ही हुआ मगर स्टेट पुलिस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने सवाल खड़े किए तो सही। देर ही हुआ सही, मगर mamtabanerjee की सरकार पर सुप्रीम कोर्ट ने तीखे सवाल पूछे तो सही। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी बड़ी झटका लगाई है, ऐसी बड़ी फटकार लगाई है स्टेट पुलिस को, mamtabanerjee की सरकार को, वेस्ट बंगाल पुलिस को, जिससे कि mamtabanerjee की सरकार खतरे में है पूरी तरीके से। बीजेपी ने तरह-तरह के आरोप प्रत्यारोप लगाए, लेकिन इस पर तमाम विपक्षी दल चुप थे, शांत थे। लेकिन मुझे यह समझ में नहीं आता कि अगर कोलकाता रेप मर्डर मामले में अगर इतना हंगामा सोशल मीडिया पे नहीं होता तो क्या मामले को दबा दिया जाता? क्या सुप्रीम कोर्ट उस समय भी जो आज सख्त ऑर्डर दे रही है, जो सख्त आदेश दे रही है, जो कार्रवाई करने का ऑर्डर दे रही है, क्या उस वक्त दे पाती? तो क्यों ना मैं सारा श्रेय डिजिटल क्रिएटर को दूं जो सोशल मीडिया पे एक कैंपेन चला करके सरकार से सवाल पूछते रहे और सरकारों से उन तमाम गलतियों को दिखाने की कोशिश करते रहे। सबसे पहले तो आपको बता देते हैं कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamtabanerjee से इस्तीफे को मांग को लेकर के सड़क पे प्रदर्शन चल रहा है। वेस्ट बंगाल में, कोलकाता में सड़कों पे लोग आ चुके हैं। और सबसे बड़ी दोस्तों बात यह है कि वो mamtabanerjee जहां पे यह कहा जा रहा पश्चिम बंगाल में महिला असुरक्षित हैं और वो खुद सड़कों पे उतरती हैं, आखिर किसके खिलाफ उतरती हैं, ये सबसे बड़ा सवाल है। हेल्थ मिनिस्टर खुद, स्टेट का सीएम खुद, स्टेट पुलिस उनके अंडर में, लॉ एंड ऑर्डर उनके अंडर में, सारा स्थिति परिस्थिति संभालने का जिम्मेदारी लेकर के बैठे हैं वो। फिर ये किसके खिलाफ सड़क पे उतर रही हैं और किसके खिलाफ कैंपेन चला रही हैं और किसको मूर्ख बना रही हैं, जनता ये सवाल पूछ रही है। जनता ये कह रही है कि अगर mamtabanerjee से सरकार नहीं संभलता है तो तुरंत इस्तीफा दे दे। दोस्तों, सोशल मीडिया पे तो यहां तक ये कहा जा रहा कि लॉ एंड ऑर्डर बंगाल में पूरी तरीके से खत्म हो चुका है, अगर अभी भी नहीं सुधारा गया तो बांग्लादेश बंगाल को बनने से कोई नहीं रोक सकता है।
सोशल मीडिया पे लोगों ने यह भी कहना शुरू कर दिया कि बंगाल में राष्ट्रपति शासन लागू करने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता बच ही नहीं सकता है। अब जरा देखिए, आपको यह दिखाते हैं, यहां पर अभी स्थिति इतनी ज्यादा खराब हो चुकी है कि पश्चिम बंगाल में कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो गई है। एक फुटबॉल मैच नहीं हो सकता, सोच लीजिए ये कौन कह रहा है? कल्याण चौबे, भारतीय फुटबॉल संघ के अध्यक्ष कह रहे हैं। जब पश्चिम बंगाल में एक फुटबॉल का मैच नहीं हो सकता है तो आप लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, आप डॉक्टरों की सुरक्षा की बात कर रहे हैं, आम आदमी की सुरक्षा की बात कर रहे हैं। बीजेपी ने पूरी तरीके से आरोप लगाना शुरू कर दिया। गौरव भाटिया जी ने ऐसे ऐसे स्टेटमेंट दिए जिससे कि mamtabanerjee की सरकार हिल गई पूरी तरीके से। आखिर गौरव भाटिया जी ने क्या कहा, जरा देखिए। भाजपा के बड़े नेता हैं दोस्तों गौरव भाटिया जी, ये कहते हैं कि एक mamtabanerjee हैं जिनका नाम आज सबने निर्ममता बनर्जी रखा हुआ है। ये अपराधियों के साथ खड़ी हो सकती हैं, जो प्रिंसिपल था और जिसकी जिम्मेदारी बनती थी सभी बच्चियों की रक्षा करे, उसके खिलाफ कार्रवाई तो दूर की बात है, उनको रिवार्ड करती हैं। ये एक महिला की अस्मिता को नष्ट करती हैं, ये संविधान के प्रावधानों को नष्ट करती हैं और ये सबसे जरूरी तथ्यों और साक्ष्यों को नष्ट करती हैं। दोस्तों, सबूतों को नष्ट करने को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने जो सख्त ऑर्डर दिए हैं, जो कड़े सवाल पूछे हैं, जरा वो भी मैं आपको दिखाता हूं। पहले तो देखिए ये खबर क्या आ रही है। कोलकाता रेप मर्डर केस मामले में सुप्रीम कोर्ट की कड़ी फटकार है और बंगाल पुलिस की कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट ने तीखे तीखे सवाल पूछे और तीखे तीखे सवाल उठाए। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने भी ऐसे सवाल दागे हैं और ऐसे ऐसे सख्त ऑर्डर के आदेश दिए हैं जिससे कि सरकार जा सकती है बंगाल में TMC की। पूरी तरीके से सरकार गिराने वाला फैसला आ चुका है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट पुलिस से सवाल दागे हैं, mamtabanerjee से तीखे सवाल पूछे हैं कि सोशल मीडिया पर वीडियो कैसे वायरल हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने पहला तीखा सवाल पूछा है, इसका जवाब अभी तक नहीं आया। दूसरा, क्राइम सीन को क्यों सुरक्षित नहीं रखा गया, यह सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सवाल पूछा गया। आपको पता है कि क्राइम सीन जहां पे हुआ था उसके आसपास क्राइम सीन को नष्ट करने की कोशिश करी गई। तीसरा, हत्या का मामला दर्ज क्यों नहीं किया गया, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी सवाल दागे।
चौथा, पहले क्यों कहा गया कि डॉक्टर ने आत्महत्या किया है? सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों ये सारे सवाल पूछे हैं। इस सवाल का जवाब स्टेट पुलिस के वकील के तरफ पास नहीं है। अब इसका मामला आप समझ लीजिए, सीबीआई ने भी तुरंत एक्शन लेना शुरू कर दिया है। अब इसको लेकर के जरा देखिए, पहले तो आपको ये दिखा दे रहा हूं मैं कि डॉक्टरों की सुरक्षा के लिए नेशनल टास्क फोर्स दोस्तों लगा दिया गया है। बड़ी खबर, 22 अगस्त को जांच की स्टेटस रिपोर्ट सौंपे सीबीआई, सुप्रीम कोर्ट ने यह बड़ा स्टेटमेंट दिया और बंगाल सरकार भी 22 अगस्त तक रिपोर्ट सौंपे। अब यहां पर देखिए, अगर 22 अगस्त तक स्टेट पुलिस सारे सबूत देती है और सीबीआई भी सारे सबूत देती है, उन दोनों फैक्ट्स को मिलाया जाएगा और फिर यह देखा जाएगा कि आखिर स्थिति कहां खराब थी, किसने सबूत को नष्ट करने की कोशिश करी और स्टेट पुलिस कैसे इसमें निष्फल हो गई। आखिर स्टेट पुलिस के ऊपर किसका दबाव था जिससे सबूतों को नष्ट करने में ये सबसे ज्यादा अव्वल थे, आगे बढ़ते रहे। कौन प्रेशराइज कर रहा था इनको? सुप्रीम कोर्ट ने सारे सवाल दागे, लेकिन एक भी सवाल का जवाब स्टेट पुलिस नहीं दे पा रही है। स्टेट पुलिस के तरफ से जो वकील हैं वो नहीं दे पा रहे हैं। कपिल सिब्बल के मुंह में ताला लग गया पूरी तरीके से। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि कपिल सिब्बल, आप ऐसे कैसे कह सकते हैं रेप हुआ है? आप इस मामले में इतना घटिया और झूठा बयान कैसे दे सकते हैं? आप कैसे डिफेंड कर सकते हैं? ऐसे ऐसे लतार लगी है, ऐसी ऐसी सख्त टिप्पणी दी है कि कपिल सिब्बल का भी मुंह चुप हो गया पूरी तरीके से। अब जरा देखिए दोस्तों, यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने 12 सदस्यीय टीम का गठन किया है और आपको यह भी बता दूं कि कोलकाता में जो हुआ हम उससे विचलित हैं, सुप्रीम कोर्ट यह भी बात कह रही है। और वाकई में बहुत ही भयावह घटना है, बहुत ही भयावह स्थिति है, ये किसी ने सोचा नहीं था। लेकिन मेरा सवाल दोस्तों अभी भी वही है कि क्या सोशल मीडिया पे इतना हंगामा नहीं होता तो क्या सुप्रीम कोर्ट इस पे एक्शन नहीं लेती? क्या स्टेट पुलिस को फटकार नहीं लगाती? पहले दिन से मैं ये बात कह रहा हूं कि आखिर अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया चुप क्यों है? मैं पहले दिन से हमेशा ये बात कह रहा हूं कि वो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहने वाले कि अगर मणिपुर में जो हिंसा हुआ कि अगर बीजेपी सेंट्रल एजेंसियां सेंट्रल गवर्नमेंट अगर कुछ नहीं करती है तो हम एक्शन लेंगे, वो कहने वाले लोग कहां गए? तो चलिए finally Kolkata rape murder case मामले में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने सख्त टिप्पणी दी, लेकिन जरा टिप्पणी तो देखिए।
यहां पर CJI ने तो पहले कहा कि फिलहाल प्रदर्शन करने वाले लोगों पर बल, बल प्रयोग नहीं किया जाए। ये बहुत अच्छी बात है। आपने देखा होगा हाल में ही एक घटना हुआ कि तमाम डॉक्टर लोग प्रदर्शन कर रहे थे, इस बीच में TMC के लोग आते हैं और पूरी तरीके से मारपीट करने लगते हैं, हंगामा करने लगते हैं, बल प्रयोग करने लगते हैं। बहुत सारे डॉक्टर्स जो विरोध प्रदर्शन कर रहे थे उनको चोटें भी लगती हैं, सामानों का नुकसान भी होता है। तो ये बहुत अच्छी बात कही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कि प्रदर्शनकारी हैं जो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जो डॉक्टर्स, उनके ऊपर बल प्रयोग ना करें। पहली चीज। दूसरी चीज, फिल्मी स्टाइल में जरा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने डॉक्टरों से अपील करी कि पूरे देश को आपकी सुरक्षा की चिंता है, हम पर भरोसा करें। देखिए, ये फिल्म की शूटिंग नहीं चल रही है, ये कोई फिल्म की शूटिंग नहीं चल रही है कि आप उनको इस तरह से स्टेटमेंट दे करके आगे बढ़ जाएंगे। ये फिल्मों में अच्छा लगता है कि पूरे देश को आपकी पूरी चिंता है, हम आपकी सुरक्षा के लिए हैं। इस भारत देश में बहुत सारे लोग हैं जो प्रदर्शन कर रहे हैं, डॉक्टर्स उनके खिलाफ हैं, तो पूरा देश तो उन डॉक्टर्स के फेवर में नहीं है, तो पूरे देश की चिंता नहीं है। उनमें कुछ लोगों को सच में चिंता है जो डॉक्टर्स भगवान का दूसरा रूप है। जब कुछ भी हमारे घरों में या फिर हमें दिक्कतें होती हैं तो चौबीसों घंटे दिन रात एक करके वही डॉक्टर्स सोना खाना सब कुछ भूल करके उसको जान बचाने में लग जाते हैं। और उस वक्त जिसके साथ जो बीतता है उसके आंखों में आंसू होता है, एक उम्मीद की किरण दिखाने वाला वो डॉक्टर ही होता है जो उसे मौत के मुंह से निकाल करके परिवार में खुशियों की एक किरण जलाता है। हमें चिंता है, हमारे जैसे बहुत सारे भाई बहनों को डॉक्टर्स की जिंदगी का चिंता है, लेकिन उन लोगों का क्या जो विरोध प्रदर्शन कर रहे थे डॉक्टर्स और उनके साथ मारपीट की गई, उनके साथ बल प्रयोग किया गया, क्या उनको भी चिंता है उनके जान की? तो फिल्मी डायलॉग्स थोड़ा कम करें, कार्रवाई ज्यादा करें। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपनी विचार व्यक्त कीजिएगा। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव जयते।